हेलो दोस्तों, अगर आपके पास Central Bank Of India का सेविंग अकाउंट है और आप अपना CIF number भूल चुके हैं या किसी भी रीज़न से आपको CIF number की ज़रूरत है, तो चलिए आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताता हूं कि आप CIF number कैसे पा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले गूगल ओपन कर लीजिए और वहां पे सेंट्रल बैंक लिखकर सर्च करेंगे तो आपको पहला ही वेबसाइट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसको क्लिक करके ओपन कर लें। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंटरनेट बैंकिंग, इसको क्लिक करके ओपन करें। फिर यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे दिखेगा पर्सनल बैंकिंग के लिए और यहाँ पे कॉर्पोरेट बैंकिंग के लिए। तो यहाँ पे मैं पर्सनल बैंकिंग जो लिखा हुआ है वहाँ पे लॉगिन बटन है, वहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। तो हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे हमें नीचे दिखाई दे रहा है गेट CIF, इसको क्लिक करना होगा। क्लिक करने पे कुछ इस तरह का इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमें अपना अकाउंट नंबर एंटर करना होगा। तो यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर एंटर कर दिया है। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पे हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो है, जो हमने बैंक अकाउंट ओपन कराते वक्त दिया था, उस पे एक ओटीपी सेंड होता है, उसको यहाँ पे हमें एंटर करना होता है। तो चलिए मैं जल्दी से वो ओटीपी यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ओटीपी एंटर कर दिया है। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हमने सबमिट बटन पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें CIF number मिल गया। तो इस तरह से हम अपना CIF number प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को हमेशा ऑल पे सेट करके रखना, जिससे कोई भी नया वीडियो डालूंगा उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। तो चलिए मिलता हूं आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you.